हेलो एवरीवन, कम ऑन, जल्दी जल्दी कनेक्ट कर लो। Good morning, very good morning, जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद। जल्दी से कनेक्ट कर लीजिए। वेरी गुड मॉर्निंग एवरीवन, फटाफट से सभी लोग आ जाओ। सबसे पहले तो जितने लोग यहाँ बैठे हो तुरंत से लाइक कर दो इस वीडियो को और अपने फटाफट से दोस्तों के साथ शेयर कर दो, सो दैट कि सारे दोस्त तुम्हारे यहाँ पर जल्दी से आ जाएं, फटाफट से आ जाएं, सबको पता लग जाए कि यहाँ पर क्लास चल रही है। जल्दी से कनेक्ट कर लो फटाफट से। हम लोगों ने आपका फेवरेट टॉपिक शुरू किया हुआ है और वो क्या है? आपका छोटा सा प्यारा सा दिल। जल्दी से जितने लोग पहले थे फटाफट से मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि हमारे दिल का साइज क्या होता है और उसका वेट क्या होता है। जल्दी से कमेंट करके बताइए हमारे दिल का साइज क्या होता है एंड वेट क्या होता है। जल्दी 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 लिख दीजिए। वेरी गुड, जल्दी जल्दी। जिसने लास्ट वीडियो अटेंड करी होगी उसने ज़रूर ये किया होगा। नहीं किया लास्ट वीडियो अटेंड तो फटाफट से देख कर आइएगा, जिसमें हम लोगों ने हार्ट का क्या करा था, इंट्रोडक्शन ऑलरेडी पढ़ा था। ठीक है, आगे चलें, कोई दिक्कत यहाँ पर? चलिए तुरंत से जल्दी से, अब बिना बात करें आगे चलते हैं। सबसे पहले पर कंजूस हो तुम लोग, लाइक कर दिया करो यार। चलिए नेक्स्ट, चले जी। Human heart, human heart, human heart. सबसे पहले तो हमने ये पढ़ा था कि भाई ह्यूमन हार्ट मस्कुलर होता है। क्योंकि ये मस्कुलर होता है, इसमें एक भी हड्डी नहीं पाई जाती, इसी वजह से ये टूट नहीं सकता है। दिल टूटता है, फिर नसें काट कटती हैं, फिर डिप्रेशन होता है, टेंशन आती है, वो सब नहीं हो सकता है। क्यों? क्योंकि दिल मस्कुलर है, मांसपेशी से बना है, और मांसपेशी टूटती थोड़ी है, फट जाती है बेचारी, है ना। तो आप लोग का दिल टूट नहीं सकता। दूसरा, दिल हमारे पास कितने हैं? सिर्फ एक है संख्या में, सिर्फ एक। इसीलिए आप लोग दिल किसी को दे नहीं सकते हो। भाई मैंने दिल तुझको दे दिया है, नहीं दिया है भाई, नहीं दे सकते हम। चलिए, अभी तक हमने किया था कि हार्ट में चार चैम्बर्स होते हैं। वो चार चैम्बर्स में ब्लड मूव करता है, कैसे करता है वो हम ब्लड सर्कुलेशन में देखेंगे। फिलहाल हम क्या देख रहे हैं कि भैया ब्लड में ह्यूमन हार्ट में चार चैम्बर्स होते हैं। चैम्बर्स क्या होते हैं, कक्ष क्या होता है बेटा? वो भाग जो दिल के अंदर अपने ब्लड को थोड़ी देर के लिए रोक के रखता है, ऐसा होता है इस तरीके से। इस तरीके से होता है। चार चैम्बर बनते हैं, एक, दो, तीन, चार। वो जो सुंदर सा दिल होता है ना, ऐसा दिल ऐसा कभी नहीं दिखता, दिल ऐसा ही दिखता है। थोड़ा सा तो डिफिकल्ट होता है, मतलब थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स होता है, थोड़ा नहीं यार बहुत कॉम्प्लेक्स होता है। इसको समझना नॉर्मल लोगों के तो बस की बात नहीं है। चलो एनीवेज, हमारे पास कितना चैम्बर होता है बेटा? फोर चैम्बर होता है, दो एट्रियम होते हैं, दो वेंट्रिकल्स होते हैं, टू अपर एट्रियम्स होते हैं, टू टू एट्रियम्स होते हैं, टू वेंट्रिकल्स होते हैं, दो आलिंद होते हैं, दो निल्ले होते हैं, दो अपर आलिंद, दो लोअर यानी कि निचले भाग में पाए जाने वाले दो चैम्बर्स, इन्हें निल्ले बोलते हैं। चैम्बर्स कैसे कैसे होते हैं, किसके पास कौन सा चैम्बर होता है, ये हम देख चुके हैं। चैम्बर में क्या होता है बेटा, एक चैम्बर में ब्लड रहता है, जैसे ये सिंपल सा बनाकर बताती हूँ, बहुत सिंपल, आपका फेवरेट, ऊपर वाला राइट ऑरिकल, लेफ्ट ऑरिकल, दायां आलिंद, बायां आलिंद।
राइट वेंट्रिकल यानी कि दायां निलय और लेफ्ट वेंट्रिकल यानी कि बायां निलय। अब इनके बीच में ब्लड मिक्स ना हो जाए, इनके बीच में ब्लड मिक्स ना हो जाए, इनके पास एक वॉल्व पाई जाती है इस तरीके से, एक गेट की तरह। ये क्या करती है बेटा, ये गेट क्या करते हैं, ब्लड को एक ही डायरेक्शन में फ्लो करने का अलाउ करते हैं। ऊपर से ब्लड नीचे आएगा हमेशा, यानी कि ऑरिकल से ब्लड कहाँ आएगा, वेंट्रिकल में। कभी भी वेंट्रिकल से ब्लड ऑरिकल में नहीं जाएगा, ये ऐसा है। जैसे ही ब्लड ऊपर से नीचे आएगा ये ऐसे खुल जाएगा, पर जैसे ही ब्लड नीचे से ऊपर आने लगेगा ये तुरंत बंद हो जाएगा। तो ये क्या करता है बेटा, गेट का काम करता है, मिक्सिंग ऑफ ब्लड को रोकता है, किसी भी ब्लड की मिक्सिंग नहीं होने देता, ऑक्सीजनेटेड डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को मिक्स नहीं होने देता। दूसरा वन डायरेक्शन, यूनिडायरेक्शनल काम करता है, एक ही डायरेक्शन में मूवमेंट के लिए क्या करता है, काम करता है। आगे चलें, अब ये जो चार चैम्बर्स होते हैं, इन चार चैम्बर्स के बीच में ये जो वॉल्व्स होती हैं, ये वॉल्व्स क्या करती हैं, अब बता दिया मैंने आपको। कभी भी आपके पास ये बहुत बार क्वेश्चन किया गया, अगर आप लोग मॉक देते हो, जिन्होंने मॉक दिए हैं उनको ये वाला क्वेश्चन पता होगा कि वॉल्व्स क्या करते हैं, या क्वेश्चन आता है कि बैक फ्लो को रोकने के लिए कौन काम करता है, मिक्सिंग ऑफ ब्लड को कौन रोकता है, तो वो वॉल्व्स रोकती हैं। अब हमारे पास कुल कितनी वॉल्व्स हैं बेटा, चार वॉल्व हैं हमारे पास कुल। कौन कौन सी, मिट्रल वॉल्व, मिट्रल को बाइकस्पिड भी कहते हैं, मिट्रल वॉल्व इसको हम बाइकस्पिड भी बोलते हैं। आओर्टिक वॉल्व जिसको हम महाधमनी बोलते हैं, ट्राइकस्पिड को हम ट्राइकस्पिड ही बोलते हैं, पल्मोनरी को हम पल्मोनरी ही कहते हैं। अब ये कैसी दिखाई देती है देखो, बाय मतलब बाइकस्पिड मतलब बाय मतलब दो, टू। अब देखो इसमें टू कस्प कहाँ नजर आ रहे हैं आप लोग को, ये नजर आ रहा है टू कस्प, वन, एक ऐसे उभार सा है, ऐसे उभार है कुछ, एक कस्प है, दो कस्प है। देखो ये है और ये है, इनमें फर्क नजर आ रहा है। ये टू डी है, ये बिल्कुल प्लेन है, और जबकि ये कैसा है, उभार है, इसको कस्प बोलते हैं। तो मिट्रल यानी कि बाइकस्पिड, ट्राइकस्पिड यानी कि तीन कस्प, एक कस्प, दो कस्प, तीन कस्प। और दो हैं हमारे पास सेमी ल्यूनर वॉल्व, इनको हम लोग पल्मोनरी वॉल्व और आओर्टिक वॉल्व भी बोलते हैं, पर इन दोनों का नाम ही है semi lunar valve. Semi lunar valve. इसको आसान करने के लिए मैं आपको क्या करती हूँ, इनकी जगह लिख करके दे देती हूँ। इसको आसान करने के लिए मैं क्या कहती हूँ, आपकी ज, आप इसकी जगह लिख करके आपको दे देती हूँ। अब देखो पल्मोनरी वॉल्व, पल्मोनरी वॉल्व कौन सा वॉल्व है, देखिए जरा। बाइकस्पिड कहाँ पाया जाता है, पल्मोनरी कहाँ पाया जाता है, जरा ये देखते हैं। Right ventricle, right ventricle and pulmonary artery में जो वॉल्व लगा होगा वो पल्मोनरी होगा। हिंदी में लिखें दायां निलय और पल्मोनरी धमनी के बीच पाया जाता है। चलिए ट्राइकस्पिड की बात करते हैं। ट्राइकस्पिड पाया जाता है बेटा राइट, इसको ध्यान रखना, ये क्वेश्चन बहुत बार ही पूछा जा चुका है। राइट ऑरिकल, दायां आलिंद एंड राइट वेंट्रिकल के बीच में। आओर्टिक वॉल्व कहाँ पाया जाता है जरा देखिए बेटा, आओर्टिक वॉल्व पाया जाता है आपका left ventricle and aortic valve है, कहाँ पाया जाएगा, आओर्टा में। बायां निलय और ये किसके बीच पाया जाता है, आओर्टा को हिंदी में बोलते हैं फुसफुस, फुसफुस धमनी के बीच में पाया जाता है। बाइकस्पिड, बाइकस्पिड कहाँ पाया जाता है, बाइकस्पिड पाया जाता है बेटा, बाइकस्पिड कहाँ पाया जाता है, ये पाया जाता है बेटा लेफ्ट ऑरिकल और यानी कि तथा लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में। ये कहाँ पाया जाता है? ये पाया जाता है लेफ्ट ऑरिकल एंड वेंट्रिकल के बीच। ठीक है, बायां अलिंद और निलय के बीच। ठीक, बस आप इन चारों को याद रखना, मैंने सिंपल फॉर्म में लिख करके दे दिए, इससे ज्यादा डिफिकल्ट नहीं होगा। ठीक है, इसको आगे चलने से पहले फटाफट सभी के सभी जितने भी लोग यहाँ पर हो, तुरंत ही अभी के अभी फटाफट से लाइक कर दो इस वीडियो को, तुरंत से अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो। जिन लोगों को नहीं पता लगता है क्लास का, जिन लोगों को मालूम ही नहीं है क्लास के बारे में, उन लोग को पता लग जाए, तुरंत कर दो फटाफट। अब ये आवाज़ जो लब और डब आती है, दिल से कौन सी साउंड प्रोड्यूस होती है? मैंने आपको बताया था दिल से धक धक नहीं आता, दिल से कौन सी साउंड आती है? लब डब। कई जगह डबल भी लिखा होता है, कई जगह सिंगल भी लिखा होता है, बात एक ही बोल रहा है भैया। ठीक है, डन। चलो अब वो ये बोलता है भैया ये आवाजें कहाँ से आ रही हैं? तो सबसे पहली आवाज यानी कि लब आवाज कब आती है? जब आपकी सॉरी ये दोनों लब आवाज आती है जब ये दोनों दरवाजे बंद हो जाते हैं। मिट्रल वॉल्व यानी कि bicuspid valve and tricuspid valve जब बंद हो रहे हैं, देखो मिट्रल वॉल्व जब बाइकस्पिड या ट्राइकस्पिड के दरवाजे बंद हो रहे हैं यानी कि वॉल्व बंद हो रही है, तो इससे आपको साउंड आएगी लब। जब दोनों सेमी ल्यूनर वॉल्व बंद होंगी तब आपको आवाज आएगी डब। ठीक है, ये कब होता?
जब आपकी, देखो, चार चैम्बर है ना, आप लोग सब, हम लोग सब इंडियन हैं। आप लोगों ने शैम्पू के अंदर पानी ज़रूर भर के यूज़ किया होगा। भैया, भारतीय लोग, जय हिंद बोल दो फटाफट से सभी के सभी एक बारी। जल्दी से कमेंट करके बोल दो, जय हिंद, जय हिंदुस्तानी, है ना? चलिए, क्या करते हैं भाई, हम लोग जब शैम्पू फिनिश हो जाता है तो उसकी पूरी बॉटल को दबाते हैं, पानी में ले जाते हैं, छोड़ते हैं, सारा ब्लड आ जाता है, और सारा वाटर आ जाता है। ब्लड नहीं, सॉरी, थोड़ी सर से हम खून से हम लोग सर धोएंगे। फिर उसको हम ज़ोर ज़ोर से हिला लेते हैं, शैम्पू में पानी मिक्स हो जाता है। जो भी बचा कुचा शैम्पू होता है उसे दो तीन बारी तो सर धुल जाता है हमारा, है ना? इंडियन है यार हम, and we proud to be an Indian, है ना? प्राउड है ना हम लोग को भारतीय होने पर, गर्व है बहुत ज़्यादा। चलिए, नहीं है क्या किसी को? तो फटाफट से कमेंट सेक्शन में लिख दो हाँ या ना। चलो नेक्स्ट। अब सेम ऐसा दिल में होता है, दिल का एक चैम्बर बंद होता है, ब्लड को नीचे फेंक देता है, फिर ये खुलता है तो बाहर से सारा ब्लड आ जाता है, फिर ये बंद होता है, फिर नीचे चला जाता है, फिर ये खुलता है, बाहर से आ जाता है। यही काम कर रहा होता है शैम्पू की बॉटल की तरह। कौन कर रहा होता है? आपका दिल, ठीक है। पर इसमें आपको जो याद रखना है वो ये, लब आवाज कब आती है, डब आवाज कब आती है। लब आवाज आती है जब मिट्रल एंड ट्राइकस्पिड वॉल्व, यानी कि बाइकस्पिड एंड ट्राइकस्पिड वॉल्व जब बंद हो जाती है तो आवाज आती है लब। जब अ, इसकी साउंड जो होती है इतनी ज़्यादा तेज़ होती है लब की कि डब की साउंड, मतलब अगर मैं कंपेयर करूँ लब एंड डब को तो लब की आवाज़ बहुत तेज़ होती है। क्यों तेज़ होती है? क्योंकि सिस्टोलिक प्रेशर बहुत तेज़ी से बंद होता है। मतलब जो ये वाला प्रेशर होता है आपका आउटिक एट्रियम वाला प्रेशर, ये बहुत तेज़ी से होता है, जबकि बाकी सेमिल्यूनर में इतना फास्ट नहीं होता। चलें आगे, कोई दिक्कत? चलिए नेक्स्ट। अच्छा, हम लोग जो YouTube पे करते हैं बच्चा, ये सारा कंटेंट का मॉक, ये मैंने पहले भी आप लोगों को बताया था, इस पूरे कंटेंट का मॉक हम लोग लेते हैं Unacademy ऐप पर, दैट इज फ्री, मुफ्त है। आप चाहे कहीं से भी पढ़ो बेटा। देखो, हर बंदा हर टीचर से कनेक्ट नहीं कर सकता, हर टीचर हर बच्चों को नहीं समझा सकती। तो जो आपका लेवल है, जहां से भी आप पढ़ रहे हो, जैसे भी आप पढ़ रहे हो, कई बच्चे अपने आप पढ़ लेते हैं कि नहीं नहीं हम खुद पढ़ते हैं ज़्यादा अच्छा पढ़ते हैं, नहीं नहीं हम इससे पढ़ते हैं अच्छा पढ़ते हैं। आप जहाँ से पढ़ रहे हो, जैसे पढ़ रहे हो, ये वाला ज़रूर दो मॉक।
आप लोग अगर दस किताबें भी इकट्ठा करोगे ना बेटा तो ये मॉक नहीं बना पाओगे। दस किताबें भी इकट्ठा कर लोगे तो ये मॉक के क्वेश्चंस नहीं ला पाओगे। मैंने अभी आपको बताया था लास्ट क्लास में भी one one three two around हम लोगों ने क्वेश्चंस करें सिर्फ हार्ट के। मतलब जितनी किताबें हैं उन सारी किताबों का मॉक, सारे मॉक, सारे क्वेश्चंस हम लोग कर लेते हैं, सभी क्वेश्चंस हम लोग करते हैं। मतलब आज तक आप कितने गवर्नमेंट एग्जाम सोच सको ना, जितने भी गवर्नमेंट एग्जाम्स होते हैं, सब इंस्पेक्टर, आपका पटवारी, आपका कांस्टेबल, सभी एग्जाम के सभी क्वेश्चंस हम लोग मॉक में कवर कर लेते हैं, ताकि जब एग्जाम में क्वेश्चन आना बेटा तो इसमें गलती का चांस ही ना बचे। ठीक है, अगर इसमें गलती का चांस नहीं बचेगा तो क्या आएगा, करेक्ट होएगा भैया। अगर सीडीएस का आप लोगों ने क्वेश्चन देखा हो तो बेटा ट्वेंटी वन क्वेश्चन आए हैं बायोलॉजी एंड केमिस्ट्री के मिलाकर। इक्कीस क्वेश्चन का मतलब समझते हो आप लोग। चलिए, और अगर कोई प्लस कोर्स लेना चाहता है तो use my code Nupur eleven या नुपुर टेन भी लगा सकते हो, दोनों से ही आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाता है। दिवाली ऑफर कोड, चलो जल्दी से लगा लो। चलिए, हार्ट के ऊपर, हार्ट बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गन है भाई। दिल खत्म तो हम लोग खत्म, है ना। इसीलिए अगर आपका सच्ची में दिल टूट जाएगा तो जिंदा ही ना रह पाओगे, क्योंकि भैया दिल खत्म तो हम खत्म। अब क्या होता है भाई, अगर दिल खत्म तो हम खत्म, तो हम दिल को बचा के रखते हैं, ऐसे कैसे खत्म? तू ज़्यादा शाना है या हम ज़्यादा शाना है? भैया हम ज़्यादा शाना है, ह्यूमंस हैं हम, है ना। तो हम लोग क्या करते हैं, दिल को बचा के रखते हैं। बचाते कैसे हैं? दिल के पास तीन परतें होती हैं। दिल के पास बाहरी तौर पर तीन परतें होती हैं। पेरी पर, पहली परत का नाम होता है पेरिकार्डियम, दूसरी परत का नाम होता है मायोकार्डियम, तीसरी परत का नाम होता है एंडोकार्डियम। अगर मैं बाहर से चलूँ तो पहली है पेरिकार्ड, पेरिकार्डियम, दूसरी है मायोकार्डियम, तीसरी है एंडोकार्डियम। तीन लेयर है। आउटर मोस्ट लेयर सबसे बाहरी परत, सबसे अंदरूनी परत और बीच की परत। अंदरूनी परत और मध्य परत। ठीक है जी, कोई दिक्कत यहाँ पर? कोई भी दिक्कत है यहाँ पर?
आगे चलूं, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। अब हमने देखा कि भाई हृदय के बाहर में तीन परत पाई जाती हैं, epicardium, myocardium and pericardium. Epicardium, myocardium and endocardium. तो बेटा क्या होता है, ये तीनों परत आपके दिल की सुरक्षा करती है। दिल की सुरक्षा कैसे करती है? किसी भी चीज को अंदर नहीं घुसने देती, फालतू में अंदर नहीं घुसने देती। भाई कोई बंदा आकर बोल रहा है मुझे तेरे दिल में जाना है, अपने दिल में जगह देते, भाई नहीं है जगह हमारे पास। दिल है कोई किराए का मकान थोड़ी है सबको जगह दे दे, नहीं है भाई जगह, भागो यहाँ से, है ना। तो हमारे पास में क्या है भाई, सारी की सारी लेयर्स हैं। इन लेयर्स का काम क्या है? प्रोटेक्शन। जो आउटर मोस्ट लेयर होगी ऑब्वियसली प्रोटेक्शन कर रही है, जो इनर मोस्ट लेयर होगी वो फूड का ध्यान रखती है, और जो मिडल लेयर होती है, मिडल लेयर बेटा इन दोनों लेयर्स को बाइंड करके रखती है, पकड़ के रखती है। इन दोनों लेयर्स को पकड़ने का काम कौन करती है भैया? मायोकार्डियम करती है, जो बीच की लेयर होती है। समझ में आई बात? आगे चलते हैं। हार्ट का स्ट्रक्चर है ये पूरा, देखो ये मैंने आपको बताया था, दिल हमेशा सेंटर में होता है, बीचों बीच होता है, टिल्ट होता है टूवर्ड्स लेफ्ट। तो इसीलिए जो काम करना है बेटा, इसे ऊपर के ऑर्गन से भी कनेक्ट करना है, नीचे के ऑर्गन से भी कनेक्ट करना है। इसीलिए इसके पास में दो ऑर्गन्स होते हैं, एक अपर एक लोअर। देखो सुपीरियर वेना केवा यानी कि ऊपरी वेना कावा, मैं साथ साथ लिखती जाऊंगी, आप लोग साथ साथ ड्रॉ करते जाइएगा। ऊपरी वेना कावा, इंफीरियर वेना कावा यानी कि निचला वेना कावा। आओटा को हम लोग बोलते हैं फुसफुस, पल्मोनरी धमनी, पल्मोनरी शीरा, ये तो मैं आपको बहुत बारी बता चुकी हूँ, एक भी बार नहीं बताऊंगी अब, है ना। लेफ्ट एट्रियम, लेफ्ट वेंट्रिकल ये नहीं बताऊंगी। मिट्रल वॉल्व को बाइकस्पिड भी बोलते हैं, ठीक है। ऐसे पल्मोनरी वेन पल्मोनरी शीरा कहलाती है। अब आप देखो ऊपर भी है वेना कावा, नीचे भी है, दोनों मिलकर के कहाँ रहे हैं? देखो ये यहाँ से, ये ऊपर से, एक ही जगह आ रहा है। ऐसे ही ये वाला ब्लड घूम कर नीचे चला जाता है। नीचे क्या होता है? ये सुपीरियर आओटा है, वो इंफीरियर आओटा होता है। ये ऊपरी आओटा है, वो निचला आओटा होता है।
ये निचला फुसफुस होता है, निचली फुसफुस धमनी, ऊपरी फुसफुस धमनी, ठीक है। आगे चलें। इसके अलावा, इन सब चीजों के अलावा यहाँ पर और भी चीजें होती हैं। एक होता है आर्टरी, एक होता है वेन, एक होता है आर्टरीज, एक होता है वेन. हम्म, एक होता है धमनी, एक होता है शीरा। अंतर क्या है? सिंपल सा अंतर देख लेते हैं। वो ब्लड वेसल जो दिल से दूर ले जाएगी, आर्टरी। ब्लड वेसल क्या होती है? जिनमें खून बहेगा उन्हें ब्लड वेसल्स कहते हैं, उन्हें रुधिर कोशिकाएं कहते हैं, उन्हें रुधिर शिराएं बोलते हैं, ठीक है। तो अगर वो दिल से दूर लेकर के जा रही है तो आर्टरी, अगर वो दिल के पास ला रही है तो वेन। अगर वो दूर ले जा रही है आर्टरी, अगर वो पास ला रही है तो वेन. यूजुअली सारी धमनियों के पास में, यूजुअली सारी धमनियों के पास में ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, शुद्ध रक्त है, जबकि शीरा के पास में, वेन के पास में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, यानी कि अशुद्ध रक्त है। डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है यानी कि क्या है? अशुद्ध रक्त है। बात समझ में आई? कोई दिक्कत? आगे चले। धमनी और शीरा का मेन अंतर ही होता है कि भैया जो दिल के पास ले जा रही है वो शीरा है, जो दिल से दूर ले जा रही है वो धमनी है। हमेशा जो दिल के पास ले जा रही है वो धमनी है, शीरा है, जो दिल से दूर ले जा रही है वो धमनी है। चलो और डिफरेंस देख लेते हैं इसके। आर्टरी देखो कैसी होती है, यानी कि धमनी कैसी होती है, देखो छोटी है बड़ी, कौन छोटा है कौन बड़ा है इसमें से देख के बताओ। धमनी बड़ी लग रही है, छोटी लग रही है ना। अब देखिए बेटा, जब क्योंकि क्योंकि धमनी के पास केवल शुद्ध रक्त ही पाया जाता है, क्योंकि धमनी के पास केवल शुद्ध रक्त ही पाया जाता है, इसीलिए बच्चे, क्योंकि धमनी के पास केवल शुद्ध रक्त ही है, इसीलिए उसके पास वॉल्व की जरूरत नहीं है, उसको वॉल्व की जरूरत नहीं है।
साफ खून ही तो है, क्या हम ब्लड की मिक्सिंग हो रही है? नहीं हो रही है भैया ब्लड की मिक्सिंग, कोई बात नहीं, साफ खून ही तो है, ब्लड की मिक्सिंग क्या हो रहा है? बिल्कुल नहीं हो रही है। हम्म, तो वॉल्व नहीं होती। जबकि आपकी जो शीराएं हैं, क्योंकि इसके पास गंदा खून पाया जाता है, इसके पास वॉल्व पाई जाती है, इसके पास वॉल्व पाई जाती है। वॉल्व क्या काम करती है भाई? इसके अंदर वॉल्व का सबसे इंपॉर्टेंट काम होता है, अ, गंद, फिर भी मिक्सिंग ऑफ ब्लड को रोक देना। अगर कुछ नहीं तो मिक्सिंग ऑफ ब्लड को क्या करना, रोक देना। ठीक है, आगे चलूं, कोई दिक्कत? चलो डन। अब भाई हमें एक बात समझ में आई कि धमनी अगर बड़ी है तो प्रेशर कम होगा, हाँ या ना? चलो अब देखते हैं आगे, सबसे बड़ी धमनी कौन सी होती है, सबसे बड़ी शीरा कौन सी होती है? सबसे बड़ी धमनी का नाम है आओटा। इसको महाधमनी भी कहते हैं, पर बेटा आप लोग फुसफुस ही लिखेंगे, आपके पास महाधमनी लिखा हुआ नहीं आता। उन्हें पता है आप लोग बहुत शाणे हो, उनको पता है कि भैया ये जो पेपर देने आया ना, ये बच्चे बहुत पढ़े लिखे हैं, बहुत समझदार बच्चे हैं, ये आर्मी का पेपर देने आए हो या छोटी बात है? या तो आप डिफेंस दे रहे हो या आप क्या दे रहे हो, गवर्नमेंट एग्जाम दे रहे हो, छोटी बात थोड़ी है यार, इतनी तैयारी कर कर आए हैं हम लोग, है ना। आगे चलूं, चलो नेक्स्ट बात करते हैं। अब भैया ये बोलने लगा कि ठीक है भाई, ये तो क्या कर रहा है, ये तो अब समझदार है, महाधमनी नहीं दे सकते, तो वो क्या देंगे, फुसफुस देंगे। अब बात करते हैं लार्जेस्ट वेन क्या बेटा, largest vein is vena cava, largest vein is vena cava. Vena cava को हिंदी में वेना कावा ही बोलते हैं, वेना कावा को हिंदी में वेना कावा ही बोलते हैं। ये वेना कावा क्या करती है, ये वेना कावा बेटा, हम्म, ये वेना कावा क्या करती है, लार्जेस्ट वेन होती है, ये वेना कावा क्या करती है, सारे गंदे खून को नीचे से ऊपर ले जाती है। ऊपर वाला देखो सेंटर में है दिल, ऊपर वाला वेना कावा ऊपर से लाएगा और नीचे वाला वेना कावा सारे नीचे से लाएगा। अब आप बताओ कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है? ऑब्वियसली सेंटर से लेकर जो पैर तक जा रहा है वो बड़ा है, है ना? ऑब्वियसली भैया जो सेंटर से पैर तक जा रहा है वो क्या है? बड़ा है। आगे चलें, चलिए नेक्स्ट। अब इसलिए हम लोग बोलते हैं अगर ऑप्शन में आ जाए कि भैया कौन सा बड़ा है तो हम इसको बोलेंगे इंफीरियर वेना कावा, निचला वेना कावा। आगे चलें, समझ में आई इतनी सी बात? ये देखिए बेटा, सारा ब्लड यहाँ से भी आ रहा है, यहाँ से भी आ रहा है और सेम ही जगह आ रहा है राइट एट्रियम में। राइट एट्रियम से सारा ब्लड जा रहा है ट्राइकस्पिड वॉल्व के थ्रू राइट वेंट्रिकल में। दायां आलिंद दायां निलय, दायां निलय से जा रहा है पल्मोनरी वॉल्व के थ्रू पल्मोनरी आर्टरी के वजह से लंग्स में, फेफड़ों में। और लंग्स से वापस कौन ला रहा है? पल्मोनरी वेन्स इसको वापस लेकर आ रही है। और कहाँ लेकर आ रही है? अब आएगा लेफ्ट हैंड साइड पर। अब कहाँ आएगा ये? अब आएगा ये लेफ्ट हैंड साइड पर। हम्म, अब सारा का सारा जो लेफ्ट हैंड साइड पर आ गया, लेफ्ट ऑरिकल, फिर आएगा लेफ्ट वेंट्रिकल पर। लेफ्ट ऑरिकल देना आएगा किस पे? लेफ्ट वेंट्रिकल पर। ठीक है, डन। आगे चलें, चलिए नेक्स्ट। हम्म, नेक्स्ट बात करते हैं आर्टरीज वेन्स, धमनी और शीरा। भाई ये थिक वॉल होती है, इसकी जो दीवारें होती हैं वो मोटी होती हैं। दीवारें बोल उठेंगी, है ना, बोलती नहीं है, बस मोटी होती है, दीवारें मोटी होती हैं। वेन्स आर थिन वॉल, दीवारें पतली होती हैं। Blood flows under high pressure in artery, जो ब्लड है वो हाई प्रेशर में फ्लो करता है, इसको ध्यान रखिएगा। इस पे बहुत क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसको ध्यान रखिएगा, इसमें बहुत से क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, बहुत क्वेश्चंस आते हैं आपसे जो पूछे जाते हैं कि भैया हाई प्रेशर कहाँ पर और किसका होता है? आर्टरीज का। लो प्रेशर किसका होता है जी? हमारी वेन्स का। ठीक है, हाई प्रेशर किसका है? आर्टरीज का। लो प्रेशर किसका है? वेन्स का।
आर्टरीज कहाँ होती हैं? स्किन के बहुत अंदर। इसीलिए बेटा जब आप लोग नसें काटते हो तब आपकी आर्टरीज नहीं कटती। अगर किसी कारणवश, अगर कभी भी आप लोगों की आर्टरी कट गई, अगर किसी भी कारणवश आप लोगों की आर्टरी कट गई, तो बेटा आप लोगों को बचाना असंभव हो जाएगा, आप लोगों को बचाना बड़ा ही मुश्किल हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आर्टरीज क्या कर रही है, सारा का सारा अच्छा खून लेके जा रही है। जिनको चाहिए वो ब्लड, उन तक ये खून पहुंचेगा नहीं, पहुंचेगा नहीं तो वो चिल्लाएंगे, लड़ेंगे, क्या पागल हो गया क्या, अब तक खून नहीं दे रही है हमें। इसीलिए वो सारा खून बह जाएगा और ऑर्गन्स बहुत जल्दी फटीग हो जाएंगे। फटीग हो जाएंगे मतलब काम करना बंद कर देंगे, काम नहीं कर पाएंगे। जबकि जो वेन्स होता है, जो वेन्स होती हैं वो क्या होती हैं भैया, वेन्स पेरिफेरल होती हैं, मतलब ऊपर की साइड पर होती हैं और डीप भी होती हैं, कुछ ऊपर होती हैं कुछ नीचे होती हैं, दोनों साइड पे पाई जाएंगी। ये मैंने आपको अभी बताया था कि आर्टरीज क्या होती हैं, जो ब्लड को हार्ट से दूर ले जाती हैं, और जो दिल के पास ले आती हैं वो क्या होती हैं, वेन्स होती हैं। आर्टरीज के पास ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, सिर्फ एक आर्टरी के पास नहीं होता, पल्मोनरी। वेन्स के पास डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, यानी कि अशुद्ध रक्त होता है, सिर्फ एक के पास नहीं होता, दैट इज पल्मोनरी। ये सारे क्वेश्चन बेटा मैं आप लोगों को मॉक में करा चुकी हूँ। मैं आप लोगों को बार बार बोलती हूँ, मेरा नाम है Nupur Gulati. आप लोग सभी लोग मॉक जरूर दिया करो, चाहे आप कहीं पढ़ो। मॉक से क्या होता है बेटा, आप लोगों की क्वेश्चन की प्रैक्टिस हो जाती है। अब इतने जितने भी एग्जाम में कभी भी किसी भी एग्जाम में कभी भी दिल पे कोई क्वेश्चन आया होगा तो उसको इकट्ठा करके बेटा मैंने बहुत सारे क्वेश्चन बैंक्स बनाए टॉपिक वाइज, और टॉपिक टॉपिक वाइज वो क्वेश्चन हम करते रहते हैं। तो अगर आप लोग मॉक देना चाहते हैं तो बेटा Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड कीजिए। Unacademy learning app, Unacademy learning app आप लोग डाउन डाउनलोड कीजिए और इस ऐप के बाद में Nupur Gulati सर्च कीजिए। Nupur Gulati सर्च करने पर आपको मेरी आईडी मिल जाएगी और मेरी आईडी से आप लोग आराम से मॉक दे सकते हो। मॉक के टाइमिंग्स क्या है, क्लास कब लग रही है, ये आप लोग को पता लगता रहेगा। अभी फ़िलहाल दिवाली फेस्टिवल के जो ऑफ आ रहे हैं उन सब में, उन सब के अंदर आप लोगों का ऑफ रहेगा। और बट मॉक जो भी ये Unacademy लर्निंग पर क्लास होती है ये चलेंगी। और बेटा सबसे बड़ी बात, these all classes are free of cost.
अब तो मुझे लगता है दिक्कत नहीं होनी चाहिए, सिर्फ आना है और ऐसे आपके पास नंबर आ जाएंगे वन टू थ्री फोर, कौन बनेगा करोड़पति की तरह आप क्वेश्चन पढ़ना है, मार्क करना है, बस। In the end of the class आपको एक रैंक मिल जाएगा और मुझे पता लग जाएगा कौन सा बच्चा नहीं पढ़ रहा है, किसकी पिटाई करनी है, ठीक है। And one more thing, wish you a very happy Diwali everyone. आज दिवाली है and I wish you a very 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 happy Diwali. पर दिवाली को बहुत सेफ मनाइएगा, ग्रीन मनाइएगा, no pollution, say no to pollution, right? No crackles, no pollution. आप लोगों को शायद पता नहीं लग रहा है, पता है आपको दिल्ली के अंदर अगर आप आकर देखो, सिर्फ दस मिनट बाहर घूम कर आओ, गला इतना दर्द हो जाएगा, इतना दर्द हो जाएगा, ऐसा लगेगा यार हमने क्या ही कर लिया, इतना दर्द है पूछो मत। और इतना पॉल्यूशन है यहाँ पर कि भाई पूछा नहीं जा सकता। तो इसीलिए पॉल्यूशन का और भागीदार मत बनिएगा। Safe Delhi, clean clean Diwali and green Diwali. जाइए अपने दोस्तों से मिलिए, कोरोना की वजह से अगर नहीं मिल पा रहे हैं तो स्काइप कॉलिंग कीजिए, सबसे मिलिए और मिलकर के सबको विश कीजिए हैप्पी दिवाली। मिठाइयाँ खाइए, खूब खाइए, खूब मोटे होइए, खूब एंजॉय कीजिए, बट विदाउट क्रैकल्स, ठीक है। और बहुत सारी फोटोज को अपडेट कीजिएगा फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर एंड सो मेनी थिंग, जो भी और सोशल मीडिया साइट्स होती हैं, ठीक है। डन, आगे चले, चलो। अब happy Diwali, happy Diwali, happy Diwali, सबको हैप्पी दिवाली, सबको दिवाली की बहुत बहुत मुबारक। आपको भी तथा आपके घर वालों को भी दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं, ठीक है। करें स्टार्ट अब आगे। दिवाली की खुशी में फूले नहीं समा रहे हैं ना, चलिए आगे नेक्स्ट। अब क्या होता है, थर्टी परसेंट जो ब्लड होता है बेटा वो हमारे सिस्टमिक सर्कुलेशन से जाता है, जो कि आर्टरीज में मिलता है। फाइव परसेंट कैपिलरीज में होता है और सिक्सटी फाइव परसेंट आपका वेन्स में होता है। तो आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि सबसे ज़्यादा ब्लड कहाँ मिलता है, सबसे ज़्यादा ब्लड आपको कहाँ देखने के लिए मिलता है। तो बेटा सबसे ज़्यादा ब्लड आपको देखने मिलता है वेन्स में। वेन्स में कितना ब्लड होता है बेटा, sixty five, seven, sixty five percent blood होता है, जबकि थर्टी परसेंट ब्लड कहाँ होता है आपके आर्टरीज में, और फाइव परसेंट ब्लड कहाँ होता है आपकी कैपिलरीज में। कैपिलरीज क्या होती है बेटा, अब ऑक्सीजन तो हर जगह पहुंचाना है, तो अब मेरे मुंह में बत्तीस दांत है, तीस दांत है, अट्ठाईस दांत है या बत्तीस दांत है, वॉट एवर जो भी टीथ है मेरे माउथ के अंदर, हर एक टीथ को ब्लड पहुंचाना।
क्या ये आसान है कि भैया हर एक दांत को ब्लड पहुंचा दिया जाए? क्या ये आसान है कि हर एक पार्ट को ब्लड पहुंचाया जाए? तो आर्टरी बोलती है भाई मैं तो इतनी बड़ी हूँ, मैं सब जगह नहीं जा सकती। वेन बोलती है भाई मैं भी नहीं। तो आर्टरीज और वेन्स मिलकर कुछ ब्रांचेस बना देते हैं जिसे कैपिलरीज बोलते हैं। कैपिलरीज वो छोटी से सबसे स्मॉलेस्ट साइज की ब्रांचेस होती है बेटा, जो क्या करती है आपके हर कोने कोने हर छोटे छोटे ऑर्गन्स तक पहुंच जाती है। कोने कोने के मच्छर को ढूंढ ढूंढ के निकाले, ऐसा कुछ आता है ना, ऐसी कोने कोने के अंगों को ढूंढ ढूंढ कर निकाले और ऑक्सीजन दे दें उसे। कैपिलरीज बहुत मेहनती, सबसे ज्यादा काम करने वाली कैपिलरीज। कैपिलरी कॉन्ट्रैक्ट नहीं होती, कैपिलरी में संकुचन नहीं होता। इतनी छोटी है ना बाबा, अगर इसमें कॉन्ट्रैक्शन हो गया, संकुचन हो गया, ये बंद ही हो जाएगी, चलेगी नहीं, बोलेगी खुद करो काम, नहीं चल जाओ, अब तुमको जो करना है करो, मैं तो नहीं काम कर रही। ठीक है, बात समझ में आई? चलिए आगे। अब हम बात करते हैं ब्लड। बेसिक इंपॉर्टेंट चीज इज ब्लड. एक्चुअली जो बॉडी में काम कर रहा है वो तो ब्लड ही है ना। हार्ट जिसको पंप कर रहा है, जो जिसको दे रहा है, वो तो ब्लड ही है। इस वीडियो से पहले मैंने पूरा ब्लड आपको बहुत डिटेल में पढ़ाया है। एक क्वेश्चन आपको ये भी कराया था कि भैया एक लड़का है जिसका ब्लड ग्रुप है ए बी, शादी कर लेता है एक लड़की से जिसका ब्लड ग्रुप है ओ, बच्चों का ब्लड ग्रुप बताइए। या तो ये आ जाएगा या पूछेगा भैया प्रोबेबिलिटी बताओ ए ब्लड ग्रुप की। इसके मैंने आपको वही मॉक के अंदर बहुत सारे क्वेश्चंस कराए थे। उस मॉक में मैंने आपको सेम बहुत सारे क्वेश्चन कराए थे, प्रोबेबिलिटी निकालना सिखाया था। तो जिन लोगों ने हार्ट से पहले ब्लड का वीडियो नहीं देखा है बेटा, वो लोग सबसे पहले ब्लड का जाकर के वीडियो देख ले, सो दैट कि ब्लड आपको बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो जाए। ठीक है, कॉम्पोजिशन ऑफ ब्लड। तो ब्लड बेसिकली क्या होता है, ब्लड एक तरल होता है जो हमारे शरीर में बहता है। भाई अगर मुझे आप लोगों के घर आना है तो कैसे आऊं? गाड़ी, ट्रेन, रिक्शा, साइकिल, मतलब बहुत सारी चीजें हैं, पर डिपेंड क्या करता है, निर्भर करता है कि आप लोगों का घर कितना दूर है मेरे घर से।
इस पर इस पर निर्भर करेगा कि भाई मैं आप लोगों के घर पर कैसे आ सकती हूँ। मैं आप लोगों के घर पर कैसे आ सकती हूँ, ये इस पर निर्भर करेगा। अब मैंने बात, अब बात करते हैं कि ठीक है भैया, बात समझ में आ गई कि हम आपके घर कैसे आए या क्या काम करें, ये बात हमको समझ में आ गई कि भैया हम तो रिक्शा वगैरह ले लेते हैं। तो ये सब क्या यातायात हुआ। यातायात का साधन हुआ कि भाई हम लोग कैसे आ रहे हैं, कैसे काम हो रहा है, कैसे क्या हो रहा है, ये सब यातायात ही हुआ। अब क्या हुआ भाई? अब ये हुआ, अब ये हुआ कि भाई हमारे शरीर के अंदर तो कोई भी ऐसा पदार्थ नहीं है भैया, रिक्शा नहीं चलता, ऑटो भी नहीं चलता यार, और मेट्रो तो अब तक आई नहीं, कितना पिछड़ा हुआ शरीर है ना हम लोगों का। तो भैया ब्लड बोलता है कोई बात नहीं, जो काम कोई नहीं कर सकता वो मैं करूँगा, जो काम कोई नहीं कर रहा है वो काम कौन करेगा, मैं करूँगा। मैं क्या करूँगा, आपका ध्यान रखूंगा पूरी तरह से कि आप लोग बहुत ध्यान से काम कर रहे हो। अगर आप लोगों ने इंजेक्शन लगा दिया यहाँ पर तो मैं सारी जगह जिस जगह पर जरूरत है वहां वहां पहुंचाया आऊंगा। आने ले जाने यातायात का काम चलो मुझसे ही गुजारा चला लो, मैं करूंगा। रेट्स भी मेरे नॉमिनल है। तो सारा काम कौन करने लगता है बेटा, ब्लड। सारा काम कौन करने लगता है यहाँ पे, ब्लड करने लगता है। ब्लड बेसिकली किस किस चीज से मिला मिलकर के बनता है? ये जो अगर छोटा सा भी चोट लग जाए ना, छोटी सी भी चोट लग जाए, रुको पहले इसको हिंदी में लिखूं, छोटू सी भी चोट लग जाए तो इस छोटू सी चोट में से क्या निकलता है, ब्लड। इस ब्लड में क्या होता है, प्लाज्मा जो पचपन परसेंट होता है, वाइट ब्लड सेल प्लेटलेट्स होते हैं जो चार परसेंट होता है, और रेड ब्लड सेल्स होता है जो फोर्टी वन परसेंट होता है। कई बार आपके एग्जाम में आ जाता है कि प्लाज्मा पचपन से साठ परसेंट होता है, तो कई बार आपके एग्जाम में पचपन आता ही नहीं, तो आप साठ मार्क कर सकते हो, ठीक है। वाइट ब्लड सेल और प्लेटलेट्स मिल के चार परसेंट बनाता है, और ये क्या बनाता है, forty one percent red blood cells बनाता है। आपके सामने तीनों सेल्स हैं, जरा जल्दी से मुझे देख करके बताओ। ऑल्दो जिन लोगों ने ब्लड किया है उन लोगों को ये मालूम होगा, पर फिर भी आप लोग मुझे फटाफट से देख करके बताओ सबसे बड़ी कौन सी कोशिका नजर आ रही है इसमें से, सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है इसमें से, इसमें से सबसे बड़ी कोशिका कौन सी नजर आ रही है आपको? रेड ब्लड सेल सबसे बड़ी नजर आ रही है, पर सबसे बड़ी होती है white blood cells, largest cell of blood. यहाँ पर इसको बड़ा दिखाया गया है, रुधिर की सबसे अधिक मात्रा में पाई जाने वाली कोशिका।
और प्लेटलेट्स सबसे छोटी कोशिका, दोनों साथ साथ रहते हैं। डब्ल्यूबीसी सबसे लार्जेस्ट सेल, प्लेटलेट सबसे स्मॉलेस्ट सेल, दोनों ही साथ रहते हैं। ब्लड का सबसे ज़्यादा सॉरी सबसे बड़ा सेल कौन सा है आपका? वाइट ब्लड सेल। और सबसे छोटा कौन सा है आपका बेटा? बिल्कुल सही। चलिए जल्दी जल्दी आगे चलिए। डन, कोई दिक्कत यहाँ तक नहीं? इतनी सी बात समझ में आई? सबसे पहले जितने भी लोग यहाँ पर बैठे हो फटाफट से इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें कि वीडियो कैसा लगा। इफ इन केस आपको लगता है कि भाई कोई चीज़ है जो आप लोगों को नहीं समझ में आ रही है या कोई भी ऐसी चीज़ है बेटा जो आपको लगता है कि हम लोग उस चीज़ को सुधार सकते हैं, तो प्लीज़ अपने सजेशंस को कमेंट बॉक्स में छोड़िए, सो that कि हम लोग पता कर पाएँ, मतलब हम लोग उसको चीज़ों को जो भी आपको प्रॉब्लम आ रही है, जो भी चीज़ें आप लोगों को ठीक नहीं लग रही, उसको हम क्या कर सकें, ठीक कर सकें। ठीक है, कोई दिक्कत? फटाफट से लाइक का बटन दबा दीजिए, शेयर का बटन दबा दीजिए और सब्सक्राइब तो कर ही दीजिए, सो that कि जब भी नेक्स्ट वीडियो आए आपको पता लगती रहे। जब भी नेक्स्ट वीडियो आए तो क्या हुआ आप लोगों को पता लगती रहे। कोई दिक्कत? फिर भी सभी लोग ने क्या करना है, मॉक टेस्ट ज़रूर देना है। मॉक टेस्ट जो बिल्कुल क्या है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, बिल्कुल क्या है, मुफ्त है। इसके अंदर आप ये आप कैसे दे सकते हैं बेटा, आप लोग Unacademy लर्निंग ऐप को डाउनलोड कीजिए, Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड कीजिए। Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करने के बाद मेरा नाम सर्च कर लीजिए, which is Nupur Gulati. Nupur Gulati, आप आराम से इसको सर्च कर लीजिए। सर्च करने के बाद में आपको ईजीली मैं मिल जाऊंगी, मतलब मेरी प्रोफाइल मिल जाएगी, उसे फॉलो कर दीजिए, सो that कि अगर कोई भी काम है, कोई भी काम है, मतलब कोई भी क्लास लग रही है, किस टाइम लग रही है, क्योंकि हम लोग एक्स्ट्रा क्लासेस लेते रहते हैं, तो कब कौन सी एक्स्ट्रा क्लास है आप लोगों को साथ ही के साथ में पता लगता रहे। ठीक है, तो आपने क्या करना है, तुरंत से सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर देना है। दूसरा, आज फटाफट से दूसरा काम करना है, Unacademy की लर्निंग ऐप को डाउनलोड करना है, Nupur Gulati की प्रोफाइल को फॉलो करना है, सो that कि जैसे ही नेक्स्ट मॉक अनाउंस हो या नेक्स्ट क्लास अनाउंस हो, तुरंत से आप लोगों ने आकर के वो क्लासेस लेनी है। कोई दिक्कत?
डन। क्लास को फिनिश करती हूँ बेटा आज। आज के लिए इतना ही। Wish you a very happy Diwali again. अच्छे से दिवाली मनाइएगा, safe Diwali and green Diwali, no crackers. Wish you a very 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 happy Diwali everyone. चलिए तो अभी मैं क्लास फिनिश करती हूँ, आप लोग जाइए आराम से दिवाली का एंजॉय कीजिए, आज खूब खेलिए, खूब खाइए, खूब एंजॉय कीजिए। तब तक के लिए टाटा बाय बाय। मिलते हैं कल इसी वक्त, इसी टाइम, इसी चैनल पर, सेम जगह, सेम टाइम। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।